हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के विज्ञान का modal paper देखेंगे। आपका जो बोर्ड का एग्ज़ाम 2024 में होने वाला है, उसके लिए ये modal paper बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने जो प्रश्न पत्र मिलेगा तो उसमें आपके प्रश्न पत्र के लिए तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय होगा। आपका जो पूर्णांक होगा सत्तर नंबर का होगा। देखिए फ्रेंड्स, ये modal paper से आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके 2024 के लिए किस प्रकार का प्रश्न पत्र आने वाला है और कैसे प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने निर्देश लिखा होगा, इस निर्देश को आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। चलिए आपको निर्देश पढ़ के बताते हैं। देखिए, पहला है कि प्रारंभ के 15 मिनट विद्यार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए 15 मिनट मिलेगा। इस 15 मिनट में आप प्रश्न पत्र को आसानी से और सिंपल तरीके से पढ़िएगा। फिर सेकंड नंबर का है कि जो प्रश्न पत्र मिलेंगे विज्ञान के, उसमें दो खंड होंगे, खंड अ और खंड ब होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए इसके बाद क्या है फ्रेंड्स, अगला निर्देश आपका है कि खंड अ तथा खंड ब में तीन उपखंड होंगे, जैसे उपखंड क, ख, ग में विभाजित होगा। ठीक है, आपका चौथा निर्देश है कि जो खंड अ है उसमें बहुविकल्पी प्रश्न होगा, जिसे आपको ओ एम आर सीट पर नीले पेन और काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से भरना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि जो ओ एम आर सीट पर आपको गोला भरना है उसके लिए नीला पेन या काला पेन का ही प्रयोग करना है। आपका अगला निर्देश रहेगा फ्रेंड्स कि खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित किया गया है। अगला रहेगा कि ओ एम आर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के बाद आपको कभी भी उस पर काट पीट या उस पर इरेजर या वाइटनर का प्रयोग नहीं करना है। देखिए फ्रेंड्स, जब आपको ओ एम आर सीट मिलेगा तो इस तरह चार इस पर गोला बना होगा, इसमें से आपको सिर्फ एक ही गोला भरना है। एक गोला यदि मान लीजिए ये पहला गोला भर लेते हैं तो इसको आप काट पीट नहीं करना है, ठीक है, और न इस पर इरेजर या वाइटनर का प्रयोग करना है। ठीक है, अब चलिए अगले, अगले निर्देश को देखते हैं। आपका अगला निर्देश है कि जो खंड ब होगा उसमें वर्णनात्मक प्रश्न दिए जाएंगे। ठीक है, आपका अगला है कि प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके अंक निर्धारित किए जाएंगे कि कौन सा प्रश्न कितने अंक का है। ये प्रश्न जब आप हल करेंगे तो वहाँ पे देखेंगे कि आपको प्र-, प्रत्येक प्रश्न के लिए कितना अंक निर्धारित किया गया है, ये भी आपको साथ में बताते रहेंगे। आपका अगला है कि खंड जो ब है कि प्रत्येक उपखंड के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक उपखंड के नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, लास्ट वाला जो पॉइंट है कि सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, इसको आप ध्यान दीजिएगा कि आपको एक भी प्रश्न छोड़ना नहीं है।
चलिए फ्रेंड्स, आपके सामने अब स्टार्ट करते हैं खंड अ, जिसमें आपको बहुविकल्पी प्रश्न होगा, जिसमें से उपखंड क है। अब आप इस प्रश्न को देख कर अनुमान लगा सकते हैं कि आपके बोर्ड के एग्जाम में कैसा प्रश्न आएगा। देखिए, आपका पहला प्रश्न है कि जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ से होता है? आपका ऑप्शन है क्रिस्टलीय लेंस से होता है, या स्वच्छ मंडल पर होता है, या परितारिका पर होता है, या पुतली पर होता है। देखिए फ्रेंड्स, इसका सही जवाब होगा ब, स्वच्छ मंडल पर होता है, अर्थात कार्निया से अधिकांश अपवर्तन होता है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि देखिए कैसा प्रश्न पूछेगा आपके एग्जाम में कि निम्नलिखित में से कौन सा वोल्टता को निरूपित करता है। तो देखिए फ्रेंड्स, जब आपको वोल्टता का फार्मूला पता रहेगा तब तो आप आसानी से बता सकते हैं। देखिए वोल्टता का फार्मूला भी इक्वल टू होता है डब्लू बाई क्यू, और क्यू बराबर क्या होता है, I T होता है। यहाँ भी इक्वल टू क्या हो जाएगा, डब्लू बटा के क्यू की जगह क्या लिख सकते हैं, I T. ठीक है, यहाँ पे डब्लू क्या है, कार्य है, आई क्या है, धारा है, टी क्या है, समय है। तो देखिए इसका मतलब हो, हो गया कि कार्य बटा के विद्युत धारा गुणे समय। तो देखिए यहाँ पे देखिए किया गया कार्य अपान विद्युत धारा गुणे समय, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, पहले वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है तीसरा नंबर का कि निम्नलिखित में से किस स्थिति में कोई अवतल दर्पण वस्तु से बड़ा पर, बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन है, इस ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा कि वस्तु को कहाँ पे रखेंगे तो आपका प्रतिबिंब बड़ा बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका क्या कहा है, अवतल दर्पण, तो इस तरह आप अवतल दर्पण बनाइएगा, ये हो जाएगा मुख्य अक्ष, ठीक है, ये होता है ध्रुव, ये होता है फोकस एफ, और ये होगा वक्रता केंद्र। यदि आप इसके बीच में वस्तु को रखते हैं, ठीक है, वक्रता केंद्र फोकस के बीच, तो मुख्य अक्ष के समानांतर जाएगा और मुख्य मुख्य फोकस से होकर जाएगा। दूसरी प्रकाश किरण होगा कि मुख्य फोकस होकर जाएगा, ये यहाँ प्रतिच्छेद करेगा जो दर्पण के वक्रता केंद्र के इधर बनता है, उल्टा बनता है। कैसा बनता है फ्रेंड्स, उल्टा बनता है और वस्तु से बड़ा बनता है। ठीक है, तो इस प्रकार से वस्तु को कहाँ रखेंगे, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में रखेंगे तो आपका जो प्रतिबिंब बनेगा कैसा बनेगा, बड़ा बनेगा। तो इसका ऑप्शन चलिए मिला लेते हैं, देखते हैं कौन सा होगा। तो आप सी वाला ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा कि जब वस्तु दर्पण के फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में रखते हैं तो वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है, बड़ा बनता है और वास्तविक बनता है। तो इसका सही जवाब होगा सी। ठीक है, समझ में आ गया होगा आप सभी को। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है चौथा नंबर का कि कक्षा में सबसे पीछे बेंच पर बैठा कोई विद्यार्थी श्यामपट्ट पर लिखे अक्षर को पढ़ सकता है, परंतु पाठ्य पुस्तक में लिखे अक्षरों को नहीं पढ़ सकता। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है कि वो क्या कर रहा है कि वो निकट की वस्तु को क्या कर रहा है? देखिए यहाँ पे सबसे पीछे बेंच पर बैठा कोई विद्यार्थी श्यामपट्ट पर लिखे अक्षर को पढ़ सकते हैं, अर्थात इसका मतलब होता है कि दूर की वस्तु को क्या देख रहा है, लेकिन निकट की वस्तु को क्या कर रहा है, वह देख नहीं पा रहा है। तो इसका मतलब हुआ इसमें कौन सा दोष होगा? निकट दृष्टि दोष। इसका देखिए पहला वाला ऑप्शन पढ़िएगा, विद्यार्थी के निकट नेत्र का निकट बिंदु उससे दूर हो गया है, ठीक है। इसका सही जवाब कौन सा होगा? ए वाला, सॉरी। चलिए देखिए अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि पांच प्रतिरोधों को जिनमें प्रत्येक का प्रतिरोध एक बटा के पाँच ओम है का उपयोग करके कितना निम्नतम प्रतिरोध बनाया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, जब निम्नतम कहता है तो उस समय प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ते हैं और समानांतर क्रम में प्रतिरोध बताना रहेगा। तो देखिए आपका एक प्रतिरोध का मान दिया है एक बटा के पाँच और इसमें प्रतिरोधों की संख्या से भाग देते हैं, तो प्रतिरोधों की संख्या कितना है? पाँच है, यहाँ पाँच का भाग देंगे, ये पाँच यहाँ पे आएगा तो गुणा करेंगे कितना, एक बटा के पचास पच्चीस हो जाएगा। कितना होगा? एक बटा के पच्चीस हो जाएगा। तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा ब, ठीक है, एक बटा के पच्चीस। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए आप ध्यान से कि दिए गए चित्र के अनुसार कागज के तल में स्थित किसी क्षैतिज तार में पूर्व से पश्चिम की ओर कोई नियत धारा प्रवाहित हो रही है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उत्तर से दक्षिण की ओर उस बिंदु पर होगी जो, अब देखिए फ्रेंड्स इसका ऑप्शन आपके सामने चित्र है, इसको चित्र को देख के इसका सही जवाब बताना है। देखिए फ्रेंड्स इसके नीचे यह है, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा फ्रेंड्स? तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा ब, तार के ठीक नीचे है। कहाँ पे? तार के ठीक नीचे है ना, तो इसका सही जवाब होगा ब वाला। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है सातवां नंबर का, <clears throat> सॉरी, देखिए निम्नलिखित में से किसके द्वारा अनंत पर स्थित किसी वस्तु का प्रतिबिंब अत्यधिक छोटा बनता है। देखिए छोटा किसके द्वारा, आप देखेंगे तो अवतल दर्पण के द्वारा भी छोटा बनता है, उत्तल दर्पण के द्वारा, अवतल लेंस के द्वारा, उत्तल लेंस के द्वारा। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? डी होगा, ठीक है। अब ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपका स्टार्ट होता है खंड उपखंड ख। उपखंड ख में क्या होगा, रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न दिए हैं। देखिए क्या है कि एक मिश्र धातु है, एक मिश्र धातु क्या है, एक तत्व होगा, एक यौगिक होगा, एक समांग मिश्रण होगा या एक विषमांग मिश्रण होगा। तो इसका सही जवाब होगा कि एक समांग मिश्रण होता है। तो एक मिश्र धातु क्या होता है, एक समांगी मिश्रण होता है। तो इसका सही जवाब होगा सी। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है नौवां नंबर का, निम्नलिखित में से असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पहचानिए। देखिए फ्रेंड्स इसको लगाने से पहले आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक होता है संतृप्त, क्या होता है संतृप्त, एक होता है असंतृप्त, असंतृप्त, ठीक है, इसे समझ लीजिएगा, असंतृप्त लिखे हैं, ठीक है, यहाँ से चलिए लिख देते हैं। यहाँ पे देखिए एक संतृप्त होगा संतृप्त, एक होता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, ठीक है, इसको समझ लीजिए, यहीं पे क्लियर हो जाएगा।
असंतृप्त। देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन में एकल बंड बनता है, इस तरह एक रेखा होता है, एकल बंड बनते हैं, जबकि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में एक डबल बॉन्ड बनता है, एक ट्रिपल बॉन्ड बनता है, ठीक है। तो देखिए जब आपका डबल बॉन्ड बनेगा तो असंतृप्त के अंतर्गत आएगा, ट्रिपल बॉन्ड बनेगा तो असंतृप्त। यहाँ पे पूछा क्या असंतृप्त, चलिए यहाँ पे ऑप्शन को ध्यान से देखेंगे तो देखिए इसमें डबल बॉन्ड बन रहा है तो बी वाला ऑप्शन सही होगा। इसके अलावा देखते हैं, देखिए डी वाला भी आप ध्यान से देखेंगे तो डी वाले में भी डबल बॉन्ड है, तो इसका मतलब डी, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे बी में भी बन रहा था और डी वाले में, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी और डी दोनों। तो इसमें से इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है आपका दसवां नंबर का कि ठोस कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया कर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है तथा साथ ही ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया को चूने का बूझा कहते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जल में घुलकर इसका विलयन बनाता है जिसे चूने का पानी कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन चूने के बुझाने तथा इस विलयन बनाने के लिए सत्य है? देखिए फ्रेंड्स, आपको करा है बिना बूझा वाला चूना ना, देखिए तो यहाँ पे कैल्शियम क्या हो जाएगा, ऑक्साइड होगा सी ए ओ। फिर इसके अलावा इसको जल में करा है, जल के साथ क्रिया करा रहा है, तो ये क्या बनेगा आपका, यहाँ पे देखें तो calcium hydroxide C O O H twice बन जाएगा, ठीक है। प्लस इसमें क्या होगा, फिर उष्मा आपका बाहर निकलेगा। चलिए उष्मा को यहाँ लिख देते हैं, यहाँ से उष्मा बाहर निकलेगा, यहाँ से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है और उष्मा बाहर निकल रहा है। तो यहाँ से ऑप्शन ध्यान से पढ़ेंगे तो उष्मा बाहर निकल रहा है तो उष्मा क्षेपी होगा। उष्मा का बाहर निकलना क्या कहलाता है, उष्मा क्षेपी होता है। और ये देखिए सी ओ एच ट्वाइस क्या है आपका, एक क्षारीय है। कैसा है, एक क्षारीय है। देखिए फ्रेंड्स, जिसमें ओ एच होता है तो उसे क्षारीय कहते हैं। तो ये देखिए एक तो उसमें क्षेपी हुआ, एक क्षारीय हुआ। चलिए ऑप्शन को देख लेते हैं। तो इसमें जब ध्यान से पढ़ेंगे फ्रेंड्स तो देखिए आप यहाँ पे देखेंगे तो एक उसमें क्षेपी अभिक्रिया है, फिर इसके अलावा इसका पीएच मान क्या होगा, सात से अधिक होगा तो सी वाला ऑप्शन भी होगा, इसलिए कि क्षारीय भी है, तो इसका सही जवाब बी सी होगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, बी वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक परमाणु की परमाणु त्रिज्या निम्नलिखित में से कौन सा सही प्रदर्शन है। देखिए आप ये वृत्त बनाते हैं तो केंद्र से लेकर ही त्रिज्या को बताते हैं, तो यहाँ से देख लीजिए कि केंद्र से लेकर कौन सा है, तो यहाँ से केंद्र से लेकर देखेंगे तो बी वाला ऑप्शन में आ रहा है, केंद्र से लेकर देखेंगे तो यहाँ पे ये मतलब सेकेंड नंबर है और थर्ड नंबर, या इसमें दोनों ऑप्शन सही है, जो कि ये नहीं होगा और ये वाला भी नहीं होगा। तो चलिए इसमें सेकेंड और थर्ड को देखते हैं। तो इसमें देखिए फ्रेंड्स इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सेकेंड थर्ड, तो बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
आपके सामने बारह नंबर का सवाल है कि देखिए इसमें सुमेलित करना है, यानी कॉलम ए को कॉलम बी से मिलान करना है। देखिए ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है, तो ब्लीचिंग पाउडर जो होता है फ्रेंड्स तो विरंजक होता है। ब्लीचिंग पाउडर क्या कहते हैं, विरंजक भी कहते हैं। बेकिंग सोडा क्या होता है, तो बेकिंग सोडा प्रति अम्ल होता है। धावन सोडा क्या होता है फ्रेंड्स, धावन सोडा का जो प्रयोग होता है कांच का विरचन में प्रयोग करते हैं। और सोडियम क्लोराइड का क्या होता है, एच टू तथा सी एल टू का उत्पाद होता है। तो देखिए फ्रेंड्स आप इस प्रकार से देखेंगे तो पहले का किससे मिल रहा, पहले का सी है, तो इसमें पहले का सी देखिए तो पहले का सी देखिए ये ए वाला और डी वाला तो ऑप्शन गलत हो जाएगा। पहले का सी है, देखिए पहले का किससे मिल रहा है, पहले का सी से, तो पहले का सी हुआ। और इसके बाद दूसरे का देखिए किससे मिला, दूसरे का डी से मिला, दूसरे का इन दोनों बी और सी में देखिए दूसरे का डी से, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, तो इसमें ऑप्शन है नीले लिटमस पत्र को लाल कौन करता है, तो उसे अम्ल जो होता है नीले लिटमस पत्र को लाल करने का कार्य करता है, तो इसका सही जवाब बी वाला होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर का देखिए, इसी प्रकार के जो प्रश्न होते हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, इसीलिए इसको आप ध्यान से देखिए। देखिए अब यहाँ से उपखंड ग स्टार्ट होता है, जिसमें आपका जीव विज्ञान के प्रश्न पूछे गए हैं। चौदह नंबर का है कि चूने के पानी से भरी परखनली में जब मुंह द्वारा फूका जाता है तब चूने का पानी किसकी मौजूदगी के कारण दूधिया हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये होता है सी ओ टू के द्वारा, जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला होगा। ठीक है, अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। जब यहाँ पे अगला नंबर का सवाल देखा जाएगा तो अगला नंबर का है कि कुछ डायनासोरों में एक पर मौजूद थे किंतु उड़ नहीं सकते थे। ठीक है, लेकिन पक्षियों में पर होते हैं जो उन्हें उड़ने में मदद करते हैं। विकास के संदर्भ में इसका यह अर्थ हुआ कि देखिए फ्रेंड्स जब इसका आप सही से देखेंगे तो इसका ऑप्शन को पढ़ेंगे तो इसका सही जवाब होगा डी वाला, कि पक्षियों की उत्पत्ति सरीसृप से हुई है। ठीक है, अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है सोलह नंबर का आपका कि यदि किसी जीव का जीवाश्म पृथ्वी के अपेक्षाकृत गहरी परतों से प्राप्त हुआ है तब हम भविष्यवाणी कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये इसका ऑप्शन है, ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा। जब ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे फ्रेंड्स तो इसका सही जवाब होगा बी, जीव का विलोप हजारों वर्ष पूर्व हुआ है। ठीक है, क्या हुआ है, हजारों वर्ष पूर्व हुआ है। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं जो सत्रह नंबर का है। इस चित्र देख के आपको बताना है यहाँ पे कि इसका क्या सही जवाब होगा। देखिए यहाँ पे ए बी सी किस क्रम में होते हैं, यानी ए बी सी जो दिया किस क्रम में होगा। तो फ्रेंड्स जो ए बी सी होता है पहले प्रांकुर होता है, फिर बीज पत्र होता है, फिर मूलांकुर होता है। तो इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन सही है। पहले प्रांकुर होगा, फिर बीज पत्र होगा, फिर मूलांकुर होता है। इसका सही जवाब सी होगा। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
अगला नंबर का सवाल देखिए, अट्ठारह नंबर का जब देखेंगे कि अमृता देवी बिश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार भारत सरकार द्वारा किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है, यानी किस क्षेत्र में दिया गया है फ्रेंड्स, तो इसका सही जवाब होगा ए, जीव संरक्षण हेतु दिया गया था। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल है आपका, यदि मटर के एक गोले, देखिए यहाँ पे देखेंगे, यदि मटर के एक गोले तथा हरे रंग के बीज वाले पौधे झुर्रीदार तथा पीले रंग के बीज वाले पौधे आर आर वाई वाई में संकरण कराया जाता है तो एफ वन के बीज कैसे होंगे, यानी कि क्या मिलेगा आपको, ये क्रिया कराया जाएगा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपको होगा कि ये गोल और पीले मिलते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ए। ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार से आप देख के अनुमान लगा सकते हैं कैसा। देखिए फिर चित्र वाला आ गया आपका सवाल कि निम्नलिखित में से जो ए जो यहाँ पे दिखाया गया है ए क्या है आपका, ठीक है। जब ए को यहाँ पे देखेंगे तो ए मादा जनन तंत्र में ए किसको दिखाता है, तो जो ए भाग होता है फ्रेंड्स ये अंडाशय को दिखाते हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा। फ्रेंड्स इस प्रकार से आपके बीस बहुविकल्पी प्रश्न पूछा पूछा जाता है जिसपे ओ एम आर सीट पर इसे भरना होता है, ठीक है। अब चलिए अब वर्णनात्मक प्रश्न देख लेते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब। अब देखिए खंड ब में फ्रेंड्स आप जब ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए पहले खंड क है, उपखंड क है, ठीक है। इसमें आपको भौतिक विज्ञान के सभी प्रश्न होंगे। देखिए यहाँ पे गोली दर्पण द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी बताना, यानी यू भी एफ का मान क्या होता है, या कम माइनस का प्लस होता है, तो ये बताना है, ठीक है। इसके बाद दूसरा, वायुमंडल में अपवर्तन किस प्रकार होता है, तारे क्यों टिमटिमाते हैं जबकि ग्रह नहीं टिमटिमाते हैं, इसके बारे में देखिए प्रश्न पूछा है। इन प्रश्नों को देख के फ्रेंड्स आप अनुमान लगा कि इसी हिसाब से आप अपनी तैयारी कीजिएगा जिससे बोर्ड के एग्जाम में आप 95 प्रतिशत प्लस पाएँ, ठीक है। यदि इस हिसाब से तैयारी करेंगे तो आपको 95 प्लस या 90 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखिए। अब अगला नंबर का सवाल किस प्रकार से पूछा था, देखिए फ्रेंड्स जो अगला नंबर का सवाल था आपके विद्युत से प्रश्न पूछा था कि दो ओम, तीन ओम तथा छः ओम के तीनों प्रतिरोधों को किस प्रकार संयोजित करें कि संयोजन का कुल प्रतिरोध कितना हो जाए, चार ओम हो जाए और एक ओम हो जाए। तो इस सवाल को आप हल कर लीजिएगा। अगला नंबर है कि दक्षिण हस्त अंगूठे अंगुष्ठ नियम में अंगूठे की दिशा क्या निर्देश करती है, यह नियम किस प्रकार फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम से भिन्न है। देखिए बताना आपको, किसी क्षैतिज शक्ति संचरण लाइन में पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, इसके ठीक नीचे किसी बिंदु पर तथा इसके ठीक ऊपर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है। देखिए ये इस सवाल को करना था या इसके अलावा अथवा वाला ये सवाल था। देखिए विद्युत मोटर, देखिए फ्रेंड्स आपको बता दें कि आपकी जो 2023 के पेपर में था विद्युत मोटर वाला प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। आप एक प्रश्न होता है विद्युत मोटर, एक होता है विद्युत जनित्र। तो विद्युत जनित्र और विद्युत मोटर को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, छः नंबर में हर साल आपके बोर्ड के एग्जाम में आता ही आता है, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पर समझ गए होंगे। अब देखते हैं उपखंड ख। अब उपखंड ख में देखते हैं कैसा प्रश्न पूछा था।
यहाँ निम्नलिखित यौगिकों की संरचनाएं चित्रित करना था। देखिए ये क्या करना था, बनाना था आपको चित्र। चार नंबर का पूछा था, क्लोरोप्रोपेन का बना था, दो मेथिल प्रोपेन का, ये रसायन विज्ञान का सवाल है, ठीक है friends. Two two di methyl butanol बनाना था, फिर इसके अलावा पेंटोनोइक अम्ल बनाना था, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल जो पूछा था आपका कि कुछ तत्वों के परमाणु क्रमांक नीचे दिए गए थे, जैसे दस है, बीस है, सात है, चौदह है। इसमें पहला सवाल था तत्वों की पहचान करना था कि दस जो परमाणु क्रमांक होता है वो कौन सा तत्व होता है, सात जिसका होता है वो कौन सा होता है, चौदह होता है वो किसका होता है। इस तरह आपको परमाणु क्रमांक वाले पहचान करना था। इसके अलावा आवर्त सारणी में इन तत्वों के समूह की संख्या तथा आवर्त की पहचान करना था कि किस आवर्त में ये पड़ते हैं तत्व, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न पूछे थे। अब देखिए अगला सवाल है आपका कि निम्नलिखित अभिक्रियाओं में प्रत्येक के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखना था, ठीक है। ये था आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस यहाँ पे कौन सा रासायनिक तत्व होगा जिससे क्रिया करके कैल्शियम कार्बोनेट प्लस जल बनाएगा। फिर इसके अलावा देखिए ख, ग, घ, अंग, च, इस प्रकार से छह प्रश्न पूछे तो छह नंबर का था। इस प्रश्न को आप देख के इसको लिख के तैयारी कर लीजिएगा इसका, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल है अथवा में था, या ऊपर वाला सवाल करना था या यहाँ पे इस वाले सवाल को आपको हल करना था। देखिए क्या था कि निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना था कि संयोजन अभिक्रिया क्या होता है, संक्षारण क्या होता है, भर्जन क्या होता है, दो दो नंबर का था। अथवा में होता है तो देखिए ऊपर जो प्रश्न बताए हैं उसको करना था या इसके अलावा इन दोनों प्रश्नों का आंसर देना था। अब इसके अलावा फ्रेंड्स आपका यहाँ पे खंड ग है जो आपका जीव विज्ञान से है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे आठवां नंबर का सवाल था कि निम्नलिखित संकरणों में संतति की विशेषता आपको बताना था, ठीक है। ये संकरण था, आपको ये बताना था कि ये अभिक्रिया करके क्या यहाँ पे बनाएगा। इस प्रकार से क देखते देख सकते हैं, ख, ग और घ पूछा था जो चार नंबर का था। इस सवाल को देख के आप इसी हिसाब से इसका तैयारी कीजिएगा, ठीक है। अगला नंबर का सवाल था नौवां नंबर का कि यहाँ पे देख सकते हैं कि नौवां नंबर का सवाल था कि रंध्रों के खुलने तथा बंद होने की प्रक्रिया को सचित्र आपको दिखाना था, सचित्र भी बनाना था, उसके बारे में बताना भी था। अगला सवाल था कि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड स्तर का नियंत्रण करने के लिए कुछ उपायों का सुझाव आपको बताना था, ये भी चार नंबर का था। अगला सवाल था कि वृक्कों में मूत्र निर्माण की प्रक्रिया का सचित्र वर्णन करना था, करना था, यानी चित्र भी बनाना था, उसके बारे में आपको बताना था। इस सवाल को करना था या इसके अलावा अथवा में था कि मानव के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन करना था, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए ये छह नंबर का प्रश्न था। अब फ्रेंड्स देखिए आपको बताते हैं यहाँ पे कि इसी प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं, इसी हिसाब से आप तैयारी कीजिएगा। पेपर देख चुके हैं, ठीक है। आपको इसी प्रकार से आपको प्रत्येक।